हर साल 14 अप्रैल को हमारे देश के पहले कानून मंत्री और संविधान के पिता, संविधान के जनक बी आर अंबेडकर की जयंती मनाई जाती है। तो आज हम लोग इनके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, खासकर UPSC, सिविल सर्विस, ias की बात कर रहा हूँ, या फिर आप लोग स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो इन सब एग्जाम में बी आर अंबेडकर साहब से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। और वैसे भी आप लोगों को जिन्होंने संविधान बनाया है उनके बारे में मालूम होना चाहिए, एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए। इन्हें आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख रहे हैं। देखिए, ये है बी आर अंबेडकर साहब, भीमराव अंबेडकर साहब। ये इनका परिवार आपको दिखाई दे रहा है। और इनके डॉक्टर अंबेडकर एक समाज सुधारक, न्यायविद, अर्थशास्त्री, लेखक, बहुभाषीविद, कई भाषाओं के जानकार विद्वान और विभिन्न धर्मों के विचारक थे। यानी कि आप लोग हर क्षेत्र में लगभग मास्टर ब्लास्टर कह सकते हैं, हर क्षेत्र में जानकारी रखते थे। और कहते हैं कि उस समय के भारत के सबसे पढ़े लिखे, आज के आप देखिए सबसे पढ़े लिखे व्यक्तियों में से एक थे बी आर अंबेडकर साहब। और देखिए कानून मंत्री इसीलिए बनाया गया था इनकी योग्यता के कारण। आप देखते हैं महात्मा गांधी से देख लीजिए, चाहे आपके पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू से, कई मुद्दों को लेकर इनकी विवाद चलते थे, लेकिन फिर भी नेहरू मंत्रिमंडल का गठन होता है तो बी आर अंबेडकर साहब को कानून मंत्री बनाया जाता है, क्योंकि सबसे बेहतर कोई अगर कानून मंत्री के रूप में काम कर सकता था तो वो डॉक्टर अंबेडकर साहब थे। और इनके अगर हम लोग जन्म की बात करें तो आप देखते हैं कि बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म अठारह सौ इक्यानवे में, अठारह सौ इक्यानवे में महू मध्य प्रांत में हुआ था। अब जो आप देखते हैं मध्य प्रदेश में पड़ता है, 14 अप्रैल को हुआ था। अगर मध्य प्रदेश को देखना चाहें तो देखिए, ये हृदय प्रदेश भी कहते हैं, मध्य प्रदेश भी कहते हैं, टाइगर प्रदेश भी कहते हैं, नदियों का मायका भी कहते हैं मध्य प्रदेश को, सोया प्रदेश भी कहते हैं आप लोग। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। भोपाल इसकी राजधानी है। इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है। छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश का हिस्सा था कब तक? एक नवंबर उन्नीस सौ, एक नवंबर सन 2000 के पहले। और जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य भारत में मध्य प्रदेश हुआ करता था। 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ एक नया राज्य बन गया था।
और वर्तमान में यहाँ देखें तो विधानसभा में 230 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं। तीन लाख आठ हजार दो सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर में आपका एमपी यानी कि मध्य प्रदेश फैला हुआ है। अब दूसरे नंबर पर आता है, पहले पर राजस्थान क्षेत्रफल में है, दूसरे पर मध्य प्रदेश है, तीसरे पर महाराष्ट्र है। और उन्हें भारतीय संविधान का जनक माना जाता है, यानी कि पिता माना जाता है। वह भारत के पहले कानून मंत्री थे। वह संविधान निर्माण की मसौदा समिति के अध्यक्ष थे। वह एक प्रसिद्ध राजनेता थे जिन्होंने दलितों और अन्य सामाजिक रूप से पिछड़े वर्गों के अधिकारों के लिए लड़ाई लड़ी थी। और कई लोग कह देते हैं कि ये कुछ समुदाय कुछ जातियों के खिलाफ थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये अपने अधिकारों की बात करते थे, किसी दूसरी अधिक दूसरे के खिलाफ कभी नहीं थे। और एक बात याद रखिएगा, इन्होंने उस हकीकत को, जमीनी हकीकत को समझा, अनुभव किया और उसे भुगता भी। उन समस्याओं का सामना इन्हें भी करना पड़ा, तो ये बेहतर जानते थे उन समस्याओं के बारे में। उन्होंने मार्च 1927 में उन हिंदुओं के खिलाफ महाड़ सत्याग्रह का नेतृत्व किया जो नगर पालिका के बोर्ड के फैसले का विरोध कर रहे थे। 1926 में म्यूनिसिपल बोर्ड ऑफ महाड़ ने सभी समुदायों को तालाबों का उपयोग करने से संबंधित आदेश पारित किया और इससे पहले महाड़ में अछूतों को तालाब के पानी का उपयोग करने की अनुमति नहीं दी थी। अछूत कौन, किसे माना जाता था? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लोगों को। आज भी आप देखिए देश भर से खबरें आती रहती है, कई जगह से आप लोग भी सुनते रहते होंगे कि कोई अनुसूचित जाति का या जनजाति का व्यक्ति है तो उसे घोड़े पर नहीं, घोड़ी पर नहीं बैठने दिया जाता है, उसे अच्छे से बारात नहीं निकालने दी जाती है, कई मंदिरों पर उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। या आप देखते हैं वो मंदिर में जाता है तो उस मंदिर को दोबारा धुला जाता है। इन्होंने महिलाओं के अधिकारों की बात की क्योंकि महिलाओं के साथ भी इसी तरह का छुआछूत होता था। एक सबरीमाला प्रकरण आप लोगों ने देखा होगा, केरल की बात कर रहा हूं, जहां आप देखिए कि मंदिरों में, उस मंदिर में महिलाओं के जाने की अनुमति नहीं थी। फिर बाद में आप देखिए अदालत ने हस्तक्षेप किया और वहां महिलाओं को जाने की अनुमति मिली। यानी कि आप समझ सकते हैं कि एक महिला अछूत हो जाती है और जो उसे जन्म देती है, वहां जो भी पुजारी बैठे रहते हैं वो शुद्ध रहता है। बड़ी अजीब आप देखते हैं इस तरह की घटनाएं देखने को मिलती हैं। और उन्हें तीन गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था उन्होंने। वर्ष 1932 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने महात्मा गांधी के साथ पूना समझौते पर हस्ताक्षर किए और जिससे उन्होंने दलितों वर्ग सांप्रदायिक अवार्ड हेतु पृथक निर्वाचन मंडल की मांग के विचार को छोड़ दिया था। अलग से चुनाव की बात हो रही है निर्वाचक मंडल की। हालांकि प्रांतीय विधानसभाओं में, विधानमंडलों में दलित वर्गों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या इकहत्तर से बढ़ाकर एक सौ सैंतालीस कर दी गई थी और केंद्रीय विधानमंडल में दलित दलित वर्गों की सुरक्षित सीटों की संख्या में 18% की वृद्धि की गई थी। हिल्टन यंग कमीशन के समक्ष समक्ष प्रस्तुत उनके विचारों ने भारतीय रिजर्व bank की नींव रखने का कार्य किया था।
आरबीआई जिसे आप लोग केंद्रीय bank कहते हैं, हमारा राष्ट्रीय bank है ना, और 1 अप्रैल 1935 में इसकी स्थापना हुई थी। मुंबई में हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। और आप लोग सोच सकते हैं कि अगर आज भी इस तरह के भेदभाव देखने को मिलते हैं तो 1947 के पहले आप लोग चले जाइए, ना तो आपके पास स्वतंत्र सरकार थी, ना स्वतंत्र न्यायपालिका थी, ना ही आप लोग कहीं अपनी अर्जी लगा सकते थे। चुनाव और पद की बात करें कि इनके पास क्या-क्या पद थे, तो 1936 में वे विधायक एमएलए के रूप में बॉम्बे विधानसभा के लिए चुने गए थे। 1942 में उन्हें एक कार्यकारी सदस्य के रूप में वायसराय, वायसराय की कार्यकारी परिषद में नियुक्त किया गया था। 1947 में डॉक्टर अंबेडकर ने स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में कानून मंत्री बनने हेतु प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के निमंत्रण को स्वीकार किया था। फिर आप देखते हैं कि बौद्ध धर्म को अपनाने की बात होती है। हिंदू कोड बिल पर मतभेद को लेकर उन्होंने 1951 में कैबिनेट से इस्तीफा दे दिया था और उन्होंने बौद्ध धर्म को स्वीकार कर लिया था और 6 दिसंबर 1956 को महापरिनिर्वाण दिवस को उनका निधन हो गया था, उनकी डेथ हो गई थी। चैत्य भूमि मुंबई में स्थित है जो बी आर अंबेडकर स्मारक के रूप में जानी जाती है। 1990 में उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। और भारत रत्न को शुरुआत कब हुई थी? 1954 से इसे देने की शुरुआत हुई थी। तो बौद्ध धर्म अपनाया था, ये भी याद रखिएगा। और महत्वपूर्ण कार्यों में देखें तो इनकी पत्रिकाएं थी कुछ। ये डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछ लेता है प्रीलिम्स में आपके वनडे एग्जाम में कि भीमराव अंबेडकर से जुड़ी हुई पत्रिका का नाम बताइए। मूक नायक ये 1920 की है। बहिष्कृत भारत ये 1927 में, समता 1929 में, जनता 1930 में। इनकी कुछ किताबें हैं। जाति प्रथा का विनाश आपसे पूछ लेगा, जाति प्रथा का विनाश किसकी किताब है, तो आपको बता देना है बी आर अंबेडकर साहब की। बुद्ध या कार्ल मार्क्स, अछूते बे कौन थे, अछूते कैसे बन गए, बौद्ध और उनके धर्म, हिंदू महिलाओं का उदय और पतन, ये इनकी प्रमुख किताबें हैं। इनके संगठनों में देखें तो बहिष्कृत हितकारिणी सभा 1923 में, स्वतंत्र लेबर पार्टी 1936 में इन्होंने बनाई, अनुसूचित जाति फेडरेशन 1942 में। इन संगठनों को भी याद रखिएगा। और अगर हम लोग वर्तमान में समय में अंबेडकर की प्रासंगिकता को देखें तो भारत में जाति आधारित असमानता अभी भी कायम है। हालांकि दलितों ने आरक्षण के माध्यम से एक राजनीतिक पहचान हासिल की है और स्वयं के राजनीतिक दलों का गठन किया है, लेकिन इन सब के बावजूद अब भी सामाजिक, स्वास्थ्य और शिक्षा और आर्थिक क्षेत्र में पिछड़े हुए हैं। अब आप देखिए जिन्होंने पार्टी भी बनाई हुई है उन्हीं परिवारों का एक तरह से आप देखिए विकास हुआ है। कोई भी पार्टी उठा के ले लीजिए आप लोग, सभी दलितों का या आप देखिए सभी अनुसूचित जनजाति के लोगों का उद्धार नहीं हुआ है, विकास नहीं हुआ है। और हमारे यहाँ के राजनेताओं को आप जानते हैं, ये आप लोग 1947 के आज़ादी के समय के राजनेताओं से मत तुलना करिए। उस समय आप देखिए वो देश के लिए सोचते थे और देश के सामने बहुत सारी समस्याएं खड़ी हुई थी।
उनका निवारण किया, उन्होंने समाधान किया। आज के नेताओं को अपने घर से बाहर किसी का दिखता भी नहीं है। सांप्रदायिक ध्रुवीकरण के साथ ही राजनीति में सांप्रदायिक सांप्रदायिकरण का उदय हुआ है और अंबेडकर की संवैधानिक नैतिकता द्वारा धार्मिक नैतिकता को एक सुरक्षित आधार प्रदान कर भारतीय संविधान की स्थायी क्षति को रोका जा सकता है। और गोलमेज सम्मेलन में, प्रथम गोलमेज सम्मेलन, इसका आयोजन आप देखते हैं 12 नवंबर 1930 को लंदन में किया गया था, लेकिन कांग्रेस ने इसमें भाग नहीं लिया था। और मार्च 1931 में महात्मा गांधी और लॉर्ड इरविन, भारत के वायसराय के मध्य गांधी इरविन समझौता संपन्न हुआ। इसमें कांग्रेस द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन को समाप्त करने और निकट भविष्य में होने वाले गोलमेज सम्मेलनों में भाग लेने पर सहमति व्यक्त की थी। तो प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने भाग लिया था। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, इसका आयोजन 7 सितंबर 1931 को लंदन में हुआ था, इसमें भी इन्होंने भाग लिया था। और तृतीय गोलमेज सम्मेलन समय समय पर गठित विभिन्न उप समितियों की रिपोर्टों पर विचार करने हेतु 17 नवंबर 1932 को लंदन में तीसरे गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया गया और जिसकी परिणति अंततः भारत शासन अधिनियम 1935 के रूप में हुई। और हमारे संविधान पर सबसे ज्यादा प्रभाव इसी अधिनियम का देखा जाता है। कांग्रेस ने तीसरे गोलमेज सम्मेलन में भाग नहीं लिया था क्योंकि कांग्रेस के अधिकांश प्रमुख नेता उस समय जेल में थे। कांग्रेस की तरफ से महात्मा गांधी ने केवल दूसरे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। ये आप लोगों को जरूर याद रखना चाहिए। बी आर अंबेडकर साहब ने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। तो एक सामान्य जानकारी मुझे लगता है ये महात्मा गांधी किसके, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब के बारे में हो गई। और इनसे क्वेश्चंस पूछा जाएगा तो आप लोग उनके आंसर भी दे पाएंगे, ठीक है। और किसी के बारे में जानना हुआ करे तो आप लोग नीचे लिख सकते हैं उसका नाम, या फिर आप लोग कोई सवाल है, कोई सुझाव है मेरे लिए तो वो भी आप लोग नीचे बता सकते हैं।